Hello everyone, welcome to GK in shorts. Current affair की सीरीज़ में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे अप्रैल मंथ का पार्ट थ्री और ये है फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल तक के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। ये current affair mainly the Hindu, Indian Express और पीआईबी से लिए गए हैं। ये सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा कुछ कुछ करंट अफेयर्स के बैकग्राउंड, ताकि आप लोगों को फैक्ट्स को याद रखने में कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक है, और जो लोग पहली बार आ रहे हो वो चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को इसका रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं अप्रैल मंथ का पार्ट थ्री। देखिए, पहला करंट अफेयर है रायसीना डायलॉग। तो ये रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया गया था by the Ministry of External Affair और ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, इन दोनों ने इसको ऑर्गेनाइज किया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा किसने ऑर्गेनाइज किया था, Ministry of External Affairs and Observer Research Foundation. और थीम क्या थी इस बार इसकी? थीम थी viral world outbreaks, outliers and out of control. ठीक है, तो देखिए अब यहाँ पे देखिए, ये सबसे पहली बात है कि रायसीना डायलॉग होता क्या है। देखिए, तो पहली बात क्या होता है, ये एक जियो पॉलिटिकल इवेंट है। ठीक है, तो आपको रायसीना हिल्स पता होगा, जहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सीट लोकेटेड है। ठीक है, तो वो रायसीना हिल्स पर ही है। ठीक है, अपना जो आ, ये आपका जो न्यू दिल्ली में जो हाउसेज हैं, जहाँ पे राष्ट्रपति भवन है, आपका सेक्रेटेरिएट बिल्डिंग है, house of prime minister office है, पीएमओ, तो वो पूरा आपका रायसीना हिल्स पे है। ठीक है, तो ये जो कॉन्फ्रेंस थी, ये रायसीना डायलॉग, ये जियो इकोनॉमिक्स और जियो पॉलिटिक्स को लेकर के थी। और ये पहली बार कब हुई थी? ये पहली बार हुई थी आपकी 2016 में। ठीक है, तो ये थी इंफॉर्मेशन, इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर देखिए second, infant toddler and care giver friendly neighbours training and capacity building programme. ठीक है, क्या है ये, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो जो National Institute of Urban Affairs है, ठीक है, National Institute of Urban Affairs, उसने रिसेंटली लॉन्च किया है ये infant toddler and care giver friendly neighbourhood training and capacity building programme. ठीक है, तो इसमें क्या है, इसको डिज़ाइन किया गया इस प्रोग्राम को बिल्ड करेगा ये कैपेसिटीज़ यंग प्रोफेशनल और सिटी ऑफ ऑफिशियल्स की, ताकि वो डेवलप किया जा सके यंग चिल्ड्रन को, ठीक है, और फैमिली फैमिली फ्रेंडली नेबरहुड को कंट्री में, इसलिए इसको बनाया गया है, ठीक है। तो जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 11 है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 11, वो बात करता है make cities inclusive, resilient, safe and sustainable, इसलिए इसको कैंपेन को लॉन्च किया है। फिर देखिए नेक्स्ट करंट अफेयर है, नीति आयोग ने रिसेंटली लॉन्च किया है पोषण ज्ञान। तो पोषण ज्ञान ज्ञान क्या है बेसिकली, ठीक है, ये पहली बात तो मैं आपको बता दूं, इसको लॉन्च किया है, ठीक है, Bill and Melinda Gates Foundation के साथ, ठीक है। ध्यान रखिएगा तीन लोग हैं, नीति आयोग, ठीक है, plus Bill and Melinda Gates, और तीसरा है Centre for Social and Behavioural Change, Ashoka University है। तो इन्होंने ये पोषण ज्ञान लॉन्च किया है। तो पोषण ज्ञान बेसिकली एक नेशनल डिजिटल रिपोजिटरी है हेल्थ एंड न्यूट्रिशन पे। तो जो पोषण ज्ञान है, ठीक है, ये ऑनलाइन रिसोर्स है किसी भी वर्किंग प्रोफेशनल के लिए, ठीक है, न्यूट्रिशन सेक्टर में, और ये एक्सेसिबल होगा किसी भी पर्सन को जो इंफॉर्मेशन सीख कर रहा होगा, ताकि जो इम्प्रूव किया जा सके न्यूट्रिशनल आउटकम्स को, ठीक है। तो आप लोग मेरे को बताइएगा कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक कितनी थी। आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या थी, ठीक है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, वो आपके साथ मैं डिस्कस करता रहूँगा, बताता रहूँगा आप लोग को बीच-बीच में। साथ ही आप लोग भी मेरे क्वेश्चंस का सोल्यूशन जवाब कमेंट सेक्शन में देते रहिएगा। फिर देखिए न्यूजीलैंड जो है उसने रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया एक बिल क्लाइमेट चेंज पे, और ये जो बिल था ये पहला था वर्ल्ड में इस तरीके का बिल। तो न्यूजीलैंड ने फिक्स किया है 2050 डेडलाइन कार्बन न्यूट्रल बनने के लिए, ठीक है, 2050 तक उसने डेडलाइन फिक्स की है। ध्यान रखिएगा डेडलाइन क्या है, 2050 कार्बन न्यूट्रल बनने के लिए। फिर देखिए नेशनल हाउसिंग बैंक, इसने रिसेंटली लॉन्च किया स्पेशल रीफाइनेंस फैसिलिटी। ध्यान रखिएगा स्पेशल रीफाइनेंस फैसिलिटी। तो जो ऑब्जेक्टिव है इस फैसिलिटी का वो है शॉर्ट टर्म रीफाइनेंस, ठीक है। किसको दिया जाएगा ये शॉर्ट टर्म रीफाइनेंस? ये शॉर्ट टर्म रीफाइनेंस देगी, और किसको देगी? ये देगी हाउसिंग कंपनीज को, ठीक है।
हाउसिंग कंपनीज एंड जो प्राइमरी लैंडिंग इंस्टीट्यूशंस होते हैं उन सबको। फिर देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली अनाउंस किया कि वो इम्प्लीमेंट करेगी मैंडेटरी हॉलमार्किंग गोल्ड आर्टिफैक्ट्स और ज्वेलरी को। मैंडेटरी हॉलमार्क अब वॉलेंट्री, जो गोल्ड हॉलमार्किंग है, ठीक है, अभी तक वॉलेंट्री है लेकिन अब मैंडेटरी हो जाएगी। तो गोल्ड हॉलमार्किंग होता क्या है, व्हाट इज गोल्ड हॉलमार्किंग? देखिए जो गोल्ड हॉलमार्किंग है ये आपको प्रोवाइड करता है प्योरिटी सर्टिफिकेशन गोल्ड ज्वेलरी और जो आर्टिफैक्ट्स होते हैं उसमें। तो तीन ग्रेड्स होते हैं ज्वेलरी के और अब इन सबको हॉलमार्क किया जाएगा, ठीक है। तो चौदह कैरेट आपने सुना होगा, अठारह कैरेट और बाईस कैरेट, पहले दस होते थे और अब जो है वो तीन होते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए ये काफ़ी, ये भी इम्पोर्टेंट है, रिपोर्ट्स तो सारी इम्पोर्टेंट रहती हैं। तो देखिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने रिसेंटली रिलीज़ की अपनी रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक कौन रिलीज़ करता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, आईएमएफ रिलीज़ करता है इसको। फिर देखिए एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया ने रिसेंटली साइन किया एक एमओयू, और ये एमओयू किसके साथ साइन किया है, ये साइन किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। तो ये इम्प्लीमेंट करेगा एक पायलट प्रोजेक्ट फार्मर वेलफेयर के लिए, ठीक है। तो ये जो प्रोजेक्ट होगा ये बेसिकली टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होगा कि टेक्नोलॉजी जो है वो कैसे बूस्ट कर सकती है एग्रीकल्चर को, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। बाकी एग्रीकल्चर के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि इंडिया की जो है वो सेकंड है फार्म आउटपुट में रैंक, फार्म आउटपुट में, फार्म आउटपुट में सेकंड नंबर पे है इंडिया, ठीक है। और मोर देन 50% वर्कफोर्स जो इंडिया में है, ग्रेटर देन 50%, वो एग्रीकल्चर में है, ठीक है। तो लगभग ये 17 से 18% जीडीपी ऑफ इंडिया में कंट्रीब्यूट करते हैं। इंडिया एक्सपोर्ट भी करता है, देखिए ऑलमोस्ट 338 बिलियन यूएस डॉलर वर्थ, इतनी, इतनी वर्थ का एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो है वो एक्सपोर्ट करता है। तो सेवेंथ लार्जेस्ट एग्रीकल्चर एक्सपोर्टर है इंडिया पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। तो ये आप छोटी सी इंफॉर्मेशन है, इसको याद रखिएगा। फिर देखिए पॉर्श ने ज्वाइन किया है हैंड सीमेन एनर्जी के साथ और वो प्रोड्यूस करेंगे ई फ्यूल बाई 2022। ध्यान रखिएगा पॉर्श और सीमेन एनर्जी, इसने दोनों ने एक साथ में कोलेबरेट किया है, ठीक है। और ई फ्यूल ई फ्यूल ये लोग प्रोड्यूस करेंगे बाई 2022, ठीक है। तो ये जो ई फ्यूल है इसका इन्होंने एक प्रोजेक्ट का एक नाम दिया है, उसका नाम है लिख लीजिएगा, हारू ओनी प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट का इन्होंने नाम दिया है, ठीक है। तो ई फ्यूल देखिए क्या होता है। ई फ्यूल देखिए एक हाइड्रोकार्बन ही है ये, ठीक है। तो इसको बनाया जाता है, कैसे बनाया जाता है, जो वाटर होता है उसको सबसे पहले सेपरेट करते हैं हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में, ठीक है। और कैसे करते हैं, विंड की हेल्प से, ठीक है, विंड से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं और उसकी मदद से इसको सेपरेट करते हैं और फिर हाइड्रोजन को कंबाइन करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, ठीक है। फिर क्या होता है, कार्बन को कंबाइन, इसको हाइड्रोजन को कंबाइन किया कार्बन डाइऑक्साइड के साथ और फिर इसको फिल्टर करते हैं एयर से। तो जब एयर से फिल्टर करते हैं तो हमको मिलता है मीथेनॉल, और ये जो मीथेनॉल होता है इसको फिर कन्वर्ट करते हैं गैसोलीन में, ठीक है। और गैसोलीन में कन्वर्ट करने के लिए हमको ज़रूरत पड़ती है एक एक्सोन मोबिल लाइसेंस टेक्नोलॉजी है, उसकी ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो ई फ्यूल है ये किसी भी कार में यूज हो सकता है फिर, ठीक है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आप लोग बस इतना ध्यान रखिएगा कि पॉर्श जो है वो सीमेंस एनर्जी के साथ कोलेबोरेट किया है ई फ्यूल के लिए बाई 2022। फिर देखिए चिले में एक डेडली एल्गी जो है उसने ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय कर दिया 4000 टन ऑफ सालमोन, ठीक है, इतना उसने डिस्ट्रॉय कर दिया। तो जो यूरिया वगैरह अमोनिया वगैरह वगैरह जो थी उससे एल्गल बूम हुआ इस फार्म में और उससे ये पूरा डिस्ट्रॉय हुआ है, ठीक है। तो एल्गल बूम तो आपको पता ही होगा कि बहुत सारा एल्गल पॉपुलेशन जो है मरीन वाटर और फ्रेश वाटर में बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स आ जाते हैं। और न्यूट्रिएंट्स कहाँ से आते हैं? फर्टिलाइजर से। फर्टिलाइजर कहाँ से आती है? एग्रीकल्चर रन ऑफ से। एग्रीकल्चर रन ऑफ क्या होता है? जब फार्मर फर्टिलाइजर्स को यूज करता है, ठीक है, और जब बारिश वगैरह होती है, वो वाटर वगैरह बहता है, तो पानी के साथ वो फर्टिलाइजर सारा कहाँ जाता है? रिवर स्ट्रीम्स में जाता है। और जब वहाँ पर रिवर स्ट्रीम्स में गया तो रिवर्स जो है वो न्यूट्रिएंट रिच हो जाती हैं, ठीक है। एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये सब चीज़ें वहाँ पर हो जाती हैं और एल्गल बूम हो जाता है। तो जब एल्गल बूम हो जाता है तो वहाँ पे जो ऑक्सीजन होती है वो कौन यूज करेगा? यही लोग यूज करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कहाँ पर ये हुआ था। फिर देखिए सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया सीबीआई को प्रोब करने के लिए एक कि केरला पुलिस का ऑफिसर्स का क्या रोल था in framing Nambi Narayanan in 1994 espionage case. देखिए ये केस आपको पता नहीं होगा तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये केस, ठीक है। तो नाम्बी नारायण देखिए अभी एक आर माधवन की मूवी का ट्रेलर भी आया है, वो भी आप देख सकते हो। तो मैं आपको एक शॉर्ट सा ओवरव्यू दे देता हूँ उसका, ठीक है। तो देखिए नाम्बी नारायण जो थे साइंटिस्ट थे इसरो में, ठीक है। तो ये एस्पियोनेज केस कब शुरू हुआ? ये तब शुरू हुआ, पहले अरेस्ट किया गया मालदीवियन वुमेन थी एक, उनका नाम था मरियम राशिद। उनको अरेस्ट किया गया कि वो यहाँ पर अपने वीज़ा के टाइम पीरियड ओवर होने के बाद से ज़्यादा स्टे कर रही हैं, ठीक है। और पहले उनको अरेस्ट किया गया, फिर इनको अरेस्ट किया गया नाम्बी नारायण को। और नार्मी नाम्बी नारायण उस टाइम पे डायरेक्टर थे क्रियोजेनिक प्रोजेक्ट लैब के इसरो में, ठीक है। तो 1994 में नाम्बी नारायण को चार्ज किया गया था कि उन्होंने लीक की है vital defence secret Maldivian intelligence officers को, और जिनको मैंने अभी नाम बताया मरियम को, इनको दिया गया, इनको इन्होंने दे दी। और इनको एक्यूज किया गया कि इन्होंने कॉन्फिडेंशियल फ्लाइट टेस्ट डेटा जो है वो एक्सपेरिमेंट करके जो भी था वो इन्होंने बेच दिया, ठीक है, सैटेलाइट और रॉकेट लॉन्चेस सब कुछ। तो इनको अरेस्ट किया गया और लगभग इनको 50 दिन जेल में रखा गया। फिर देखिए 1996 में क्या हुआ, जो चार्ज थे साइंटिस्ट के अगेंस्ट में, नाम्बी नारायण के अगेंस्ट में, उनको डिसमिस कर दिया गया और बाद में सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको डिसमिस किया। फिर 1999 में नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने, ठीक है, एक स्ट्रक्चर पास किया केरला गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कि उन्होंने नाम्बी नारायण के कैरियर को पूरा डैमेज किया है, और उसके बाद उनको इसरो में डेस्क जॉब दी गई। फिर 2001 में नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने ऑर्डर किया केरला गवर्नमेंट को कि वो कंपनसेशन पे करे करीब 1 करोड़ का। फिर वो 2001 में जो है वो रिटायर हो गए, ठीक है। फिर 2013 में नारायण ने फिर से मतलब ये जो फॉल्स चार्जेस थे, ठीक है, वो <clears throat> फॉल्स चार्जेस जो इन पे लगे हुए थे उसको लेकर के फिर से अपील की थी। और 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने एक 3 मेंबर की कमेटी बनाई प्रोब करने के लिए इस केस को। फिर 3 जज बेंच एक हेड की गई की जस्टिस दीपक मिश्रा ने, और 50 लाख का कंपनसेशन दिया मेंटल क्रुएल्टी जो इनके अगेंस्ट हुई थी उसको लेकर के, ठीक है। तो ये पूरा केस था, तो आप लोग इतना ध्यान रखिएगा। नाम्बी नारायण के बारे में आपसे कुछ भी पूछ सकता है इस तरीके से, किससे रिलेटेड है, क्या है। फिर देखिए नेक्स्ट मानस ऐप, ठीक है। मानस ऐप क्या है, तो principal scientific adviser to government of India, इन्होंने लॉन्च किया रिसेंटली मोबाइल एप्लीकेशन, और ये प्रमोट करने के लिए है mental wellbeing of people of India, ठीक है। इसका नाम रखा गया है मानस ऐप। मानस का फुल फॉर्म क्या है, mental health and normalcy augmentation system, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है mental health and Normalcy augmentation system. फिर देखिए union minister for communication and IT and law, इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया online grievance management portal for NCSC। NCSC क्या है? National commission of schedule caste, ठीक है। इनके ग्रीवियंस के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है और ये लॉन्च किया गया वन थर्टीएथ बर्थ एनिवर्सरी थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, ठीक है। तो national commission for schedule caste के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। देखिए आर्टिकल 338 के अंदर में आता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है इन्वेस्टिगेट करना और मॉनिटर करना इश्यूज को जो सेफगार्ड करते हैं schedule caste in the country, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है यूएस प्रेसिडेंट जो बिडेन, इन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया कि अमेरिका जो है वो अपने सारे ट्रूप्स को विड्रॉ कर लेगा अफगानिस्तान से, ठीक है। तो आप लोग को पता होगा कि 9/11 का अटैक हुआ था, ठीक है, और जो टेररिस्ट थे अलकायदा ने, अलकायदा के उन्होंने कंडक्ट किए थे, 4 अटैक कंडक्ट किए थे यूएस में, ठीक है, और 4 पैसेंजर एयरलाइंस उन्होंने हाईजैक की थी, और 2 जो प्लेन थे उसको वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, ठीक है, वहाँ पर उन्होंने जो मैनहट्टन में लोकेटेड है वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, वहाँ पे टक्कर मारा था, और उसके बाद 110 स्टोरेज टावर जो है वो कोलैप्स कर गया था। तीसरा प्लेन जो है वो पेंटागन में इन्होंने अटैक किया था उससे, और पेंटागन जो आपको पता ही होगा, सुना होगा आपने कि हेडक्वार्टर है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस का। और जो चौथा प्लेन था उसको क्रैश किया था, आ, एक फील्ड है, ठीक है, स्टोनी क्रीक टाउनशिप पेंसिल्वेनिया में, वहाँ पर इन लोगों ने किया था, ठीक है। तो अब यूएस जो है वो विड्रॉ कर रहा है अपने ट्रूप्स जो है अफगानिस्तान से, उसके बाद से ही कंटिन्यूसली वो भेज रहा था वहाँ पे। फिर देखिए आईएफ ने, आईएमएफ ने रिसेंटली अनाउंस किया कि वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा अपने स्पेशल ड्राइंग राइट्स, एसडीआर बोलते हैं जिसको, अपने मेंबर कंट्रीज को दोबारा से, ठीक है। तो एसडीआर देखिए क्या है, एसडीआर के बारे में छोटा सा आपको एक नोट दे देता हूँ। देखिए एसडीआर कोई करेंसी नहीं है, ना ही कोई क्लेम कर सकता है आईएमएफ पे, ठीक है। और जो प्राइवेट एंटिटीज़ हैं वो एसडीआर को होल्ड नहीं करती हैं। एसडीआर एक तरीके से कोटा है, ठीक है। तो उसमें कितना विड्रॉ कर सकते हैं मनी जब क्राइसिस के टाइम में, तो इसको लेकर के ये एसडीआर जो है वो बना हुआ है, ठीक है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स नाम से ही पता चल रहा है आपको। तो ये चीज़ें देखिए, 5 करेंसी हैं जिसमें कि ट्रेड होता है, इनके आप नाम याद रखिएगा, ठीक है, इनके नाम याद रखिएगा। देखिए पहला तो आपको पता ही है यूएस डॉलर, ठीक है, दूसरा है यूरो, तीसरा है चाइनीज़ रेम्बनी, पांचवा है जापानीज येन और छठवां है ब्रिटिश पाउंड। ठीक है, फिर देखिए Facebook ने रिसेंटली साइन की एक डील बाय करने के लिए renewable energy in India from a local firm जिसका नाम है क्लीन मैक्स। ध्यान रखिएगा किससे, किसके साथ ये डील हुई है, क्लीन मैक्स के साथ। और ये प्रोजेक्ट जो है वो कर्नाटक में लोकेटेड है। ठीक है, फिर देखिए फ्लिपकार्ट ने रिसेंटली एक्वायर किया क्लियर ट्रिप। ध्यान रखिएगा क्लियर ट्रिप को एक्वायर किया है फ्लिपकार्ट ने। फिर देखिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है उसने रिसेंटली ऑर्गेनाइज की एक दो दिन की वर्चुअल इवेंट ब्रिक्स कंट्रीज के साथ, और किस चीज़ पे, misuse of internet by terrorist. ठीक है, इंडिया ने होस्ट किया था इस सेमिनार को और <clears throat> ब्रिक्स कंट्रीज थी इसमें सारी, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। फिर देखिए नेक्स्ट है, देखिए यूएस हेल्थ अथॉरिटीज़, ठीक है, यूएस हेल्थ अथॉरिटीज़ ने रिसेंटली पॉज किया रोल आउट इसका जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन का, इसके रोल आउट को रिसेंटली ब्रेक लगा दिया है, थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही थी इसमें, तो ध्यान रखिएगा ये भी वैक्सीन थी, इसका वैक्सीनेशन चल रहा था और इसको रिसेंटली ब्रेक लगाया है। फिर देखिए यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने रिसेंटली रिलीज की एक रिपोर्ट, इसका नाम था my body is my own. ठीक है, और ये रिपोर्ट जो है ये है women power to make decision on their bodies. ठीक है, ध्यान रखिएगा women's power to make decision on their bodies, इस पे ये रिपोर्ट है। फिर देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली अप्रूव किया transfer of technology Bharat Biotech से हैफकिन इंस्टीट्यूट को। ठीक है, तो कोवैक्सीन जो है आपको पता ही होगा, ठीक है, जो ड्रग है और काफ़ी इम्पॉर्टेंट है ये ड्रग इस तरह इसको कोरोना वायरस के लिए, तो हैफकिन इंस्टीट्यूट को टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की जाएगी ताकि इसका जो प्रोडक्शन है वो और लार्ज स्केल में हो सके। तो ध्यान रखिएगा किसको रिसेंटली ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की है, वो है हैफकिन इंस्टीट्यूट। फिर देखिए आईएमएफ ने रिलीज़ की एक रिपोर्ट और रीजनल इकोनॉमिक आउट आउटलुक, और ये सब सहारन अफ्रीका के लिए इसको रिलीज़ किया है। ध्यान रखिएगा सब इकोनॉमिक आउटलुक। ठीक है, फिर देखिए ministry of health and family welfare ने रिसेंटली अनाउंस किया कि अराउंड हंड्रेड न्यू हॉस्पिटल्स जो है वो खोले जाएंगे। ठीक है, उनके अपने खुद के ऑक्सीजन प्लांट होंगे अंडर पीएम केयर फंड के। ठीक है, ध्यान रखिएगा अंडर पीएम केयर फंड के। आपको पता ही होगा ये पीएम केयर फंड जो है वो सेटअप किया गया था किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन को, जैसे कि कोविड नाइन्टीन अभी आई। और चेयरमैन कौन है इसका पीएम केयर फंड का?
देखिए पीएम केयर फंड के जो चेयरमैन है वो पीएम ही है, ठीक है। ये जो चैरिटेबल ट्रस्ट फंड है इसके यही है। और ये जो कंट्रीब्यूशन है पीएम केयर फंड का, इसमें सीएसआर वगैरह भी अब है पूरा जो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इसमें सीएसआर एक्सपेंडिचर, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है, Facebook के साथ रिसेंटली रिलीज की इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स, ध्यान रखिएगा इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स इसको रिलीज की। और इंडिया की जो रैंक थी वो थी फोर्टी नाइन्थ। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही याद रखिएगा, ठीक है। फिर देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली अप्रूव किया 50 crore to develop an all weather ropax Orissa में। तो इसका प्रोजेक्ट का जो एम है वो लॉन्च करना है रोल ऑन और रोल ऑफ पैसेंजर जेटी, जो कनेक्ट करेगी कानी नली जो भद्रक डिस्ट्रिक्ट में है और तालाचुआ जो केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट में है। तो बेसिकली जो डिस्टेंस है वो कम हो जाएगी दोनों के बीच में, ठीक है। और यहाँ पे एक रिवर है धर्मा रिवर, ठीक है, ध्यान रखिएगा धर्मा रिवर। तो ये इसी पे ही बन रहा है, इसी के इसी के नॉर्थ और साउथ बैंक से ही ये बन रहा है रिवर धर्मा के, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहीं पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंचुरी है, आप लोग ध्यान रखिएगा, very important, Gahir G A H I R, Gahirmath sanctuary. और आपने सुन रखा होगा, ठीक है, olive ridley turtle, olive ridley turtle, इनके बारे में आपने सुन रखा होगा। तो ये जो टर्टल है, ठीक है, यहाँ पे मिलते हैं। और यहाँ पर एक और बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक भीतर कनिका नेशनल पार्क आपने सुना होगा, वो भी इसी के सराउंडिंग में है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसी के सराउंडिंग में है। और वहाँ पे बहुत सारे क्रोकोडाइल मिलते हैं, क्रोकोडाइल के लिए फेमस है, ध्यान रखिएगा, भीतर कनिका नेशनल पार्क, ध्यान रखिएगा, फेमस है क्रोकोडाइल्स के लिए। फिर देखिए department of science and technology ने रिलीज की national level climate vulnerability report. और इस रिपोर्ट का क्या नाम था? इसका नाम था climate vulnerability assessment for adaptation planning in India using a common framework, ठीक है। इस रिपोर्ट का नाम ध्यान रखिएगा आप लोग। फिर देखिए रशियन गवर्नमेंट जो है वो एग्री हुई डिलीवर करने के लिए first regiment set of S four hundred, ठीक है, Triumph S A twenty one Growler air defence system. ये डिफेंस सिस्टम का नाम याद रखिएगा। और ये हम लोगों को रशिया दे रहा है। तो ये basically surface to air missile system है जो हमको मिल रहा है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब ये डिलीवर करने वाला है हम लोग को यूएस, सॉरी रशिया। फिर देखिए <clears throat> National Aeronautics and Space Administration, क्या ये नासा है? तो ये लॉन्च करने वाला है चार एस्ट्रोनॉट्स को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, और ये लॉन्च करेगा वर्ल्ड अर्थ डे में, ठीक है। तो नासा जो है ये काम कर रही है इस मिशन में स्पेस एक्स के साथ में। तो स्पेस एक्स जो है, स्पेस एक्स क्रू टू, ये basically second crewed operational flight है, ठीक है। और किसकी है? क्रू ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट की, ठीक है। और क्रू ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट क्या है? देखिए क्रू ड्रैगन जो है वो फर्स्ट स्पेस व्हीकल है, ठीक है, जो ह्यूमंस को लॉन्च करेगा, ठीक है, अमेरिकन सॉइल से, और ये मई 2020 में लॉन्च किया जाएगा, ठीक है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए आरबीआई ने रिसेंटली इस्टेब्लिश की रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी, ठीक है, और ये अथॉरिटी जो है एक साल के लिए फंक्शन करेगी। तो बेसिकली ये रेगुलेट करेगी, प्रिस्क्रिप्शंस को रिव्यू करेगी इंटरनली, सजेशंस वगैरह जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज हैं, स्टेक होल्डर्स है, उन सबसे लेगी। और डिप्टी गवर्नर जो राजेश्वर राव हैं उनको अपॉइंट किया गया है इसका हेड, रेगुलेशन रिव्यू अथॉरिटी का, ठीक है। फिर देखिए Ministry of Health and Family Welfare, इसने रिसेंटली रिलीज की रूरल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट, ठीक है। और इस रिपोर्ट में क्या है कि ओवरऑल जो शॉर्टेज है स्पेशलिस्ट डॉक्टर की कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स में, उसको लेकर के इसको हाईलाइट किया इन्होंने, ठीक है। तो देखिए रूरल सिस्टम की अगर हम लोग बात करें रूरल हेल्थ सिस्टम के इंडिया में, तो देखिए कम्युनिटी हेल्थ सेंटर होते हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर होते हैं और सब सेंटर होते हैं, तीन होते हैं, ठीक है। तो जो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है वो बैकबोन है हमारे रूरल हेल्थ केयर सिस्टम की, और वहाँ पर क्या होना चाहिए, कम से कम तीस बेड होने चाहिए, ठीक है, और वो कम से कम चार प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स को कवर करना चाहिए जो भी पास में होते हैं, और हर कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर में चार लोग होने चाहिए स्पेशलिस्ट, जैसे फिजिशियन हो गया, गायनेकोलॉजिस्ट हो गया, सर्जन हो गया और पेडियाट्रिशियन हो गया, ठीक है, जो बच्चों को देखता है। तो ये चार स्पेशलिस्ट वहाँ पे होने चाहिए। और जो दूसरा सिस्टम है प्राइमरी हेल्थ सेंटर, उसमें क्या होता है बेसिकली आपका फोर टू सिक्स बेड होते हैं, ठीक है, और सबॉर्डिनेट स्टाफ होना चाहिए वहाँ पे पैरामेडिकल। और जो तीसरा होता है सब सेंटर्स, ये पेरिफेरल कॉन्टैक्ट्स के लिए होते हैं between any primary health care system और कम्युनिटी के लिए। तो ये चीज़ें होती हैं, ठीक है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है हेमोफीलिया डे। तो वर्ल्ड हेमोफीलिया डे होता है सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को।
और इस बार जो उसकी थीम थी वो थी अडेप्टिंग टू चेंज। ध्यान रखिएगा, हेमोफीलिया जो होती है डिसऑर्डर होता है, ब्लड से रिलेटेड होता है, ठीक है, ब्लड क्लॉट नहीं होता है बहुत से लोगों में, तो उसको लेकर के ये है। फिर देखिए मद्रास हाई कोर्ट ने रिसेंटली प्रोनाउंस किया right to privacy of deceased person can not be inherited, ये बोला उन्होंने। तो इशू क्या था देखिए मैं आपको बता देता हूँ। दीपा है वो नीस हैं प्राइम फॉर्मर चीफ मिनिस्टर की जयललिता की। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक प्ली डाली कि इसकी जो रिलीज़ है, ठीक है, उसको रोक दिया जाए थलाइवी की। और ये मूवी जो है वो बेस्ड थी फॉर्मर सीएम, ठीक है, जयललिता की लाइफ स्टोरी पे। तो जजमेंट में यही कहा हाई कोर्ट ने कि एक बार क्या कहते हैं किसी की डेथ हो जाती है या पास कर जाता है तो आ, फिर यही जजमेंट दी कि right to privacy of deceased person can not be inherited, ठीक है, तो ये चीज़ है। फिर देखिए नेक्स्ट Current Affairs, फिर देखिए नेक्स्ट Current Affair है ministry of housing and urban affairs. इसने रिसेंटली लॉन्च किए दो चीज़ें, एक है ई स्मार्ट सिटीज चैलेंज और दूसरा है ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल चैलेंज। तो जो आपका ई स्मार्ट चैलेंज है ये एक कंपटीशन की स्पिरिट डेवलप करने के लिए लॉन्च किया गया है सिटीज़ के बीच में। तो ये आपका जो है ये क्रिएट करेगा एक एनवायरनमेंट, ठीक है, ई स्मार्ट सिटी चैलेंज एक एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा राइट फूड प्रैक्टिसेस और हैबिट्स को लेके। और आपका ये जो दूसरा है, ठीक है, ट्रांसपोर्ट फॉर ऑल चैलेंज, ये चैलेंज आपका जो है इसका मेन ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, challenge to bring cities together, startups and citizen groups develop करने के लिए ऐसे सॉल्यूशंस जो हेल्प करेगा पब्लिक ट्रांसपोर्ट में, ठीक है, तो ये चीज़ थी। फिर देखिए ministry of commerce and industry, ठीक है, किसके अंडर में है, श्री पीयूष गोयल। इन्होंने रिसेंटली चेयर की first meeting of national startup advisory council. तो देखिए नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल जो है वो किसने बनाई थी, पहले आप लोग ये देखिए, नेशनल स्टार्टअप एडवाइजरी काउंसिल ये आपकी कॉन्स्टिट्यूट की थी department for promotion of industry and internal trade ने, ठीक है, ध्यान रखिएगा, department of promotion for industry and internal trade, ठीक है। तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है क्या है कि ये काउंसिल जो है वो एडवाइस करती गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, ठीक है, जो मेजर्स वगैरह नीडेड होते हैं जिससे कि बिल्ड किया जा सके एक इकोसिस्टम जो नर्चर करे इनोवेशन को और स्टार्टर स्टार्टअप्स को कंट्री में, ठीक है। तो स्टार्टअप देखिए, स्टार्टअप इंडिया स्कीम थी, तो स्टार्टअप इंडिया था क्या? देखिए, स्टार्टअप इंडिया बेसिकली एक hand holding industry academic partnership और फंडिंग Support और इंसेंटिव्स प्रोवाइड करने के लिए थे स्टार्टअप इंडिया, ठीक है। और <clears throat> आपको पता होगा इंडिया में ऑलमोस्ट थर्टी एट थाउजेंड से ज़्यादा रिकॉग्नाइज्ड स्टार्टअप्स हैं, जिसमें कि ट्वेंटी सेवन जो है वो है यूनिकॉर्न, ठीक है। तो यूनिकॉर्न क्या होते हैं, आप लोगों ने टर्म बहुत सुना होगा यूनिकॉर्न। देखिए, यूनिकॉर्न उन स्टार्टअप्स को बोलते हैं जिनका मार्केट वैल्यूएशन है कम से कम वन बिलियन यूएस डॉलर, ठीक है, वन बिलियन यूएस डॉलर का मार्केट वैल्यूएशन है। फिर देखिए, ministry of rural development recently launch किया जेंडर संवाद इवेंट, ठीक है। जेंडर संवाद इवेंट, ये आपका जो मेन ऑब्जेक्टिव है जेंडर संवाद इवेंट का, ये अवेयरनेस अवेयरनेस जनरेट करना है, ठीक है, अंडर डे एन आर एल एम। तो ये जो आपका ये जो डे एन आर एल एम है, ये आपका एक पॉवर्टी रिलीफ प्रोग्राम है और इसको जो है वो शुरू किया था वर्ल्ड बैंक के Support से, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो आपका जेंडर संवाद इवेंट है ये आपका क्रिएट करने के लिए अवेयरनेस जेंडर रिलेटेड इंटरवेंशंस को, ठीक है। इसका full form day N R L M जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, इसका फुल फॉर्म है Deen Dayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission. ध्यान रखिएगा, Deen Dayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission, ठीक है। फिर देखिए इंडियन रेसलर, इनका नाम है विनेश फोगाट और इन्होंने अपना मेडन गोल्ड मेडल जीता Asian weight lifting Asian wrestling championship में, ठीक है। रेसलर हैं ये, इंडियन रेसलर हैं और इन्होंने जीता है अपना ये, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा।
फिर देखिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने रिसेंटली एक्सपेंड किया scope emergency credit line guarantee scheme का, ठीक है, तीन लाख करोड़ तक का। तो एम क्या है? एम है प्रोवाइड करना रिलीफ स्ट्रेस्ड कंपनीज को कंट्री में, और ये मेनली इंक्लूड करता है जो बिजनेस एंटरप्राइज है, जैसे कि आपका टूरिज्म हो गया, हॉस्पिटैलिटी हो गया, ट्रैवल हो गया या स्पोर्ट सेक्टर हो गया, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए ministry of electronics and information technology, इसने रिसेंटली लॉन्च किए तीन new initiative of national internet exchange of India के। पहला था एन आई एक्स आई अकेडमी, दूसरा आई पी गुरु और तीसरा है N I X I I P index, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये तीन इनिशिएटिव्स जो हैं। फिर देखिए नेक्स्ट करंट अफेयर, रॉस्को रॉसकॉस्मोस, इसके बारे में बताएंगे। तो ये रॉसकॉस्मोस क्या है? ये एक स्टेट स्पेस कॉरपोरेशन है रशिया का, और ये जो है वो रिस्पॉन्सिबल है वहाँ की स्पेस फ्लाइट्स वगैरह के लिए, ठीक है। स्पेस फ्लाइट्स हो गई, एरोस्पेस रिसर्च हो गया, कॉस्मोनॉटिक्स प्रोग्राम हो गया, इन सब चीज़ों के लिए ये है। तो ये लॉन्च करेगा अपना लूना 25, ध्यान रखिएगा क्या लॉन्च करने वाला है ये रॉसकॉस्मोस, ये लॉन्च करने वाला है लूना 25, ठीक है। तो लूना 25 के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये मिशन जो है वो कैरी करेगा लैंडर, और जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो लूना 25 का ये लैंडिंग टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करता है, ठीक है, ताकि इजीली लैंड हो सके। तो ये कैरी करेगा almost 30 kilogram of scientific instruments, ठीक है, रोबोटिक आर्म वगैरह, ताकि वो सॉइल्स वगैरह के सैंपल को कलेक्ट कर सके, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, लूना 25 रशिया का है। फिर देखिएगा two biggest polluters of the world कौन है, ध्यान रखिएगा। पहला तो है आप चाइना और दूसरा है वो है यूएस। ये दो बिगेस्ट एमिटर हैं, ठीक है, पॉल्यूटर बोल लीजिए चाहे एमिटर बोल लीजिए। और इन्होंने रिसेंटली एक जॉइंट स्टेटमेंट दिया कि ये लोग पेरिस एग्रीमेंट की तरफ सीरियसली काम करेंगे, ठीक है। तो यू चाइना का क्या था कि चाइना का जो नेशनली डिटरमिन्ड टारगेट था, एनडीसी बोलते हैं, नेशनल डिटरमिन्ड टारगेट, वो था कि 222 तक, 220 तक इनको अचीव करना था, और कुछ टारगेट जो हैं वो 2030 तक अचीव करने थे, ठीक है। तो इनका ये था कि नॉन फॉसिल फ्यूल्स का जो शेयर है वो 60 टू 65% as compare to 2005 और 2030 तक इनको ये चीज़ जो है वो ड्रॉप डाउन करनी थी, ठीक है। और बिल्कुल कार्बन न्यूट्रल होना था अपने आप को 2060 तक, बिल्कुल कार्बन न्यूट्रल। और जो यूएस का था वो था 26 से 28%, ठीक है। आप लोग मुझे इंडिया का बताइएगा कि क्या टारगेट था, ठीक है। यूएस ने विड्रॉ कर लिया था पेरिस एग्रीमेंट से, लेकिन अभी फिर से वो ज्वाइन कर रहे हैं। <clears throat> फिर देखिए इटली ने रिसेंटली लॉन्च किया first mega food park India में, और ध्यान रखिएगा इंडिया में फर्स्ट मेगा फूड पार्क किसने लॉन्च किया है, वो है इटली। फिर देखिए ministry of health and family welfare ने रिसेंटली सैंक्शन किए 162 pressure swing adsorption plant to increase oxygen capacity country में, ठीक है। ध्यान रखिएगा ministry of health and family welfare ने किस टाइप के ऑक्सीजन प्लांट जो है वो लगाने के लिए सैंक्शन किया है, प्रेशर स्विंग एडजॉर्प्शन प्लांट। फिर देखिए डीआरडीओ ने रिसेंटली डेवलप किया एक सप्लीमेंटल ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम, और ये यूज किया जाएगा सोल्जर्स के लिए जो बहुत ही हाई अल्टीट्यूड्स में पोस्ट होते हैं, तो उनके लिए ये सिस्टम है सप्लीमेंट्री ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम, ठीक है। फिर देखिए table top table mountain national park, ये कहाँ पे है, ध्यान रखिएगा टेबल माउंटेन नेशनल पार्क ये है Cape Town of South Africa में। तो ये न्यूज़ में क्यों था, रिसेंटली देखिए इस पार्क में आग लग गई थी और काफ़ी डैमेज हुआ, ठीक है। लगभग 200 से ज़्यादा फायर फाइटर्स जो है वो डिप्लॉय करने लगे पड़े इसको आग को बुझाने के लिए, तो इसलिए ये न्यूज़ में था। तो टेबल माउंटेन नेशनल पार्क ये Cape Town of South Africa में है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर देखिए फ्रेंच नेशनल असेंबली ने एक बिल अप्रूव किया है और इकोसाइड जो है उसको ऑफेंस बनाया जाएगा, ठीक है। इकोसाइड आप मेरे को बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि इकोसाइड क्या होता है। चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ। देखिए इकोसाइड क्या होता है, कोई भी अगर एक्शन है जो एनवायरनमेंट को सीरियसली डैमेज कर रही है, ठीक है, तो ऐसा मान लें कि हम लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हम लोग अपनी लिमिट को ओवर स्टेप कर रहे हैं प्लानिट के अगेंस्ट में, तो इसको बोलते हैं इकोसाइड। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि फ्रेंच नेशनल असेंबली ने इसको पास किया है। फिर देखिए union minister of tourism and culture कौन है, श्री प्रहलाद सिंह पटेल। इन्होंने इनॉग्रेट किया first online exhibition of Ramayana. ध्यान रखिएगा first online exhibition of Ramayana को इन्होंने इनॉग्रेट किया है, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा लिस्ट देख लीजिएगा कि यूनेस्को के इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज जो है वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो लगभग 13 है, ठीक है। आ, ऐसे मैं आपको नाम बताऊंगा तो आप लोग लिख लीजिएगा चाहे तो।
देखिए छाऊ डांस है, कलबेलिया है, ठीक है। कलबेलिया क्या है, एक सॉन्ग और डांस फॉर्म है राजस्थान का। कुंभ मेला आपका हो गया, कुदियट्टम होता है केरला में, ठीक है। मुदिएट हो गया, ये डांस है केरला में। नवरूज होगा, नवरूज आपको पता है पर्शियन न्यू ईयर है, ठीक है। फिर एक रामन है, रामन जो है वो फेस्टिवल है उत्तराखंड का। और योगा आपका हो गया, ये भी इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में आता है इंडिया का यूनेस्को में। वैदिक चैंटिंग हो गई, ये भी आता है, ठीक है। बुद्धिस्ट चैंटिंग हो गई, ये भी आता है। तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आप लिख लीजिएगा कि क्या कौन-कौन से इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज हैं, केवल तेरह हैं ये इंडिया में। फिर देखिए नॉर्टन लाइफ लॉक ने एक रिसेंटली रिलीज की रिपोर्ट, इसका नाम था 2021 Norton cyber safety insight report, ठीक है। इस रिपोर्ट का नाम ध्यान रखिएगा, Norton cyber safety insight report. फिर देखिए इंडिया और जर्मनी ने एक एमओयू साइन किया, किस पर, cities combating plastic entering the marine environment, ठीक है। Cities combating plastic entering marine environment, और ये स्वच्छ भारत मिशन अर्बन की लाइन पे रखा गया। तो ध्यान रखिएगा किसके बीच में एमओयू जो है वो साइन हुआ है, ठीक है। फिर देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिसेंटली सेटअप की एक कमेटी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज की स्टडी के लिए, ठीक है। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज के स्टडी के लिए ये कमेटी सेटअप की गई है। और आप लोग ध्यान रखिएगा कि इसको हेड कौन कर रहा है, इसको हेड कर रहे हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सुंदरन सुदर्शन सेन, इसको हेड करेंगे, ठीक है। फिर देखिए इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है और इसका नाम है खंजर, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है खंजर, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है reporters without borders, very important, एक नॉन प्रॉफिट बॉडी है और इसने रिसेंटली पब्लिश की वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021, ठीक है। इसमें 180 कंट्रीज थी लगभग और इंडिया की रैंक थी इसमें 142, ध्यान रखिएगा 142 रैंक थी इंडिया की वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में। और इस रिपोर्ट को पब्लिश कौन करता है, इसको करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर। फिर देखिए world heritage day, world heritage day कब होता है, एटीन्थ ऑफ अप्रैल को। थीम याद रखिएगा कॉम्प्लेक्स पास्ट, ठीक है, diverse futures, complex past diverse future. तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में देखिए अभी मैंने आपको बताया टेंजिबल इनटेंजिबल यूनेस्को का, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे करीब 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, ठीक है। और इसमें एक कंचनजंगा नेशनल पार्क है, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ये मिक्स्ड टाइप का है, ठीक है। ये आपका कल्चरल और नेचुरल इंपॉर्टेंस दोनों को लेकर के है, ध्यान रखिएगा, कल्चरल और नेचुरल इंपॉर्टेंस दोनों को लेकर के। इसका नाम है कंचनजंगा नेशनल पार्क। फिर देखिए वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली रिलीज की report state of the global climate 2020। ध्यान रखिएगा इस रिपोर्ट का नाम W M O world meteorological organisation state of the global climate 2020। फिर देखिए union minister for commerce and industry, इन्होंने भी एक रिसेंटली रिपोर्ट रिलीज की, उसका नाम था startup India seed fund scheme. ध्यान रखिएगा startup India seed fund scheme, तो ये बेसिकली प्रोवाइड करने के लिए है फंडिंग स्टार्टअप्स को 4 साल तक के लिए, ठीक है। तो इस स्कीम को आप लोग याद रखिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट करंट अफेयर है agreement between Roscosmos and its international partner, ठीक है, is to run out in 2024। अब इसमें क्या होगा, जो रशिया जो है उसने प्लान किया है वो पुल आउट करेगा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से, पुल आउट करेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और अपना खुद का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लॉन्च करेगा बाय 2025। तो देखिए इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है वो लॉन्च किया था यूएस स्पेस एजेंसी और रशियन स्पेस एजेंसी ने मिल करके 1998 के अराउंड में, ठीक है। तो बहुत सारी कंट्रीज जो है वो इन्वॉल्व रहती हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, जैसे कनाडा हो गई, यूरोपियन एजेंसी हो गई, जापान हो गया, ये सब इसमें रहती हैं। लेकिन अब रशिया जो है अपना खुद का बना रहा है, ठीक है। तो रशिया और चाइना के रिलेशंस जो हैं वो काफ़ी अच्छे हो रहे हैं आज के टाइम में, और उसके इसी को लेकर के ये अनाउंस किया गया है वो एक लूनर रिसर्च स्टेशन बनाएगा मून में, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। फिर देखिए वर्ल्ड अर्थ डे कब होता है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल को। थीम याद रखिएगा, थीम थी रीस्टोर अवर अर्थ, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है थीम, रीस्टोर अवर अर्थ जो है वो थीम थी इस बार की। फिर देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने एक रिपोर्ट रिलीज की ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, ध्यान रखिएगा ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, ठीक है। अब आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा इंडिया की क्या रैंक थी इसमें। रिपोर्ट याद रखिएगा, सारी रिपोर्ट सब इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, आईएमएफ की, जितनी भी बता रहा हूँ मैं। फिर देखिए ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने रिसेंटली कैंसिल कर दी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ठीक है, ऐसा बोल के कि नेशनल इंटरेस्ट में हम लोग ये डील को कैंसिल कर रहे हैं। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि किसने रिसेंटली विड्रॉ किया है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से, वो है ऑस्ट्रेलिया।
फिर देखिए गवर्नमेंट ऑफ इजराइल ने रिसेंटली चूज़ किया गूगल और अमेजॉन वेब सर्विस को। प्रोवाइड करेगी ये क्लाउड सर्विसेज अपने मिलिट्री और पब्लिक सेक्टर यूनिट्स के लिए, पीएसयूज के लिए। तो इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कौन-कौन इसमें इन्वॉल्व है, गूगल और अमेजन सर्विसेज। फिर देखिए world book and copyright day, इसको सेलिब्रेट करते हैं ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को। किसने, कौन सेलिब्रेट करता है इसको? यूनेस्को। यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ठीक है। तो इस साल जो है वर्ल्ड बुक और कॉपीराइट डे को यूनेस्को ने क्रिएट किया बुक फेस चैलेंज, ठीक है। क्या क्रिएट किया? एक बुक फेस चैलेंज। और ध्यान रखिएगा कि हर साल यूनेस्को और जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो सिलेक्ट करती हैं वर्ल्ड बुक कैपिटल एक साल के लिए। तो इस बार जो है वर्ल्ड बुक कैपिटल किसको चुना गया है? इस बार चुना गया है तबलिसी ऑफ जॉर्जिया को, ठीक है। इसको सिलेक्ट किया गया है वर्ल्ड कैपिटल। फिर देखिए परजीवरेंस रोवर्स कहाँ भेजा गया था? मार्स में। ट्वेंटी ट्वेंटी मिशन था नासा का, और इसने रिसेंटली कन्वर्ट किया कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में, इसलिए यह न्यूज़ में था, ठीक है। ऐसा पहली बार हुआ है किसी दूसरे प्लांट में कि वहाँ की कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करके ऑक्सीजन में कन्वर्ट किया गया है। तो एक इंस्ट्रूमेंट है, उसका नाम है मॉक्सी, एम ओ एक्स आई, इसको यूज़ किया गया है कन्वर्ट करने के लिए। फिर देखिए नासा ने रिसेंटली लॉन्च किया शील्ड मिशन, ठीक है, from the White Sand missile range New Mexico. और ये मिशन जो है वो स्टडी करेगा लाइट फ्रॉम इंटरस्टेलर पार्टिकल्स, कहाँ पे? हीलियोस्फीयर में, ठीक है, हीलियोस्फीयर में वो स्टडी करेगा। तो आप लोग मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हीलियोस्फीयर क्या है, ठीक है। फिर देखिए जी सी मुर्मू, ठीक है, जी सी मुर्मू जो है इनको चूज किया गया है external auditor of organisation for prohibition of chemical weapon, O P C W, इसका इनको एक्सटर्नल ऑडिटर जो है वो बनाया गया है। तो ओ पी सी डब्ल्यू के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, organisation for prohibition of chemical weapon, इसमें ऑलमोस्ट 193 मेंबर स्टेट्स हैं और ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम होता है कि वेपन फ्री वर्ल्ड हो, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखिएगा कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर है हेग। हेग कहाँ है? नीदरलैंड में, ठीक है। फिर देखिए S and P, Standard and Poor, ये ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है और इसने कहा है कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो ग्रो करेगी 11% से इन द ईयर 2021 और 22 में, ठीक है। तो इसका नाम ध्यान रखिएगा। देखिए बिग थ्री क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं, ये इनमें से एक है, और दो हैं, उसका नाम है मूडीज, आपने नाम सुना होगा, फिच सुना होगा। तो ये रेट करती हैं इन्वेस्टमेंट कितनी के हिसाब से आ रही है, उस हिसाब से, उस हिसाब से बड़ी बड़ी कंपनी जो है वो इन्वेस्ट करती हैं इनकी रेटिंग्स देख करके। फिर देखिए international financial service centre, इसने रिसेंटली क्या किया, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर ने रिसेंटली ग्रांट की परमिशन एनबीएफसीज को। एनबीएफसीज क्या होती हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज को, तो ये ऑपरेट कर सकेंगी गुजरात में गिफ्ट सिटी में, ठीक है। गिफ्ट सिटी देखिए क्या है, तो गिफ्ट सिटी के बारे में अगर मैं बताऊं तो गिफ्ट सिटी जो है ये पहली इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर है इंडिया की, और ये स्पेशल इकोनॉमिक एक्ट के अंदर बना था। तो ये प्रोवाइड करता है सर्विसेज जैसे कि ऑफशोर बैंकिंग हो गई, फंड रेजिंग सर्विस हो गई इंडिविजुअल्स के लिए, ऑफशोर एसेट मैनेजमेंट हो गया, तो ये सब चीज़ें ये प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा। फिर देखिए नेशनल पंचायती राज डे, ये होता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ April को, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेशनल पंचायती राज डे ये होता है ट्वेंटी फोर्थ April को। और पहला पंचायती राज डे कब हुआ था? ये हुआ था ट्वेंटी फोर्थ April 2010 में, ठीक है। तो इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जो पंचायती राज एक्ट जो है ये आपका आया था ट्वेंटी फोर्थ April 1993 में, और ये आपका इंट्रोड्यूस किया गया था, ध्यान रखिएगा very important, seventy third constitutional amendment act से इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और जो पंचायती राज सिस्टम था कंट्री में, वो किस कमेटी ने, किस कमेटी की रिकमेंडेशन में था? बलवंत राय, इनकी कमेटी थी और उसकी वजह से था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसको आप लोग। फिर देखिए ग्लेशियर बर्स्ट हुआ कहाँ पे? सुमना में, ठीक है, नीति वैली, ध्यान रखिएगा। और ये नीति वैली कहाँ है? चमोली डिस्ट्रिक्ट में है, इंडिया चाइना बॉर्डर पे, ध्यान रखिएगा। सुम, सुमना, नीति वैली, चमोली डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, इन तीनों नाम को याद रखिएगा। फिर देखिए drug controller general of India ने रिसेंटली प्रोवाइड किया रिस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी यूज अप्रूवल एक ड्रग के लिए, उसका नाम है वीराफिन, ठीक है। ये जो वीराफिन ड्रग है, ठीक है, ये अर्ली स्टेज ऑफ इन्फेक्शन में यूज कर सक, कर सकेंगे डॉक्टर्स वगैरह, और जिससे कि कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट्स हैं वो जल्दी रिकवर हो सकें, ठीक है।
फिर देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, उन्होंने लॉन्च किया, डिस्ट्रीब्यूट किया ई प्रॉपर्टी कार्ड अंदर अंडर स्वामित्व स्कीम, ठीक है। तो स्वामित्व स्कीम के बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, ठीक है। तो लगभग 4 लाख जो प्रॉपर्टी कार्ड्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए और ये जो कार्ड्स थे, ठीक है, ये नेशनल पंचायती राज जो 24 अप्रैल अभी हमने देखा एक दो स्लाइड्स पहले, उसमें किया गया था। तो स्वामित्व जो है वो सर्वे है एक तरीके से विलेजेस का, और वहाँ पे मैप किया जाता है, ठीक है, विलेज एरिया, विलेज एरियाज को। तो ये एम है इनको प्रोवाइड करना integrated property validation solution rural India के लिए। मैपिंग की जाएगी फेज मैनर में, ठीक है, 2020 एंड 24 के बीच में। तो ये लैंड पार्सल्स वगैरह जो होते हैं ड्रोन टेक्नोलॉजी को यूज करके उनको देखेंगे, मेज़र करेंगे, ठीक है, ऑपरेट करेंगे। और अभी कुछ कुछ स्टेट्स में ये अवेलेबल है, ठीक है। तो ये करंट अफेयर 24 अप्रैल तक की सारी हो गई हैं, ठीक है, डिटेल में डिस्कस कर ली है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपके कोई भी डाउट्स हों आप लोग मेरे को मैसेज कर सकते हैं। कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा हो जीएस में, उसको भी आप लोग मेरे को मैसेज करिए, ठीक है, पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरा नंबर नीचे दिया ही हुआ है WhatsApp का यहाँ पे, ठीक है। TELEGRAM ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आप लोग को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए फिर एंड करते हैं, और चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगा हो, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you very much.